पाकिस्तान ने अलो सीफर की गोली बारी सी पाकिस्तान से गोली बारी लगातार जारे और चीन में बोली शुष्मा स्वराज कहा पाक नहीं ले रहा था कोई आक्शन तभी करना पड़ा आध्थनक्यों पर हम लाइए कि नमश्कार सुभर के साड़े दस बच चुके हैं आपका इस बुलेटेन में स्वागत है मैं हूँ आपके साथ हर्ष भाजदू आज तो चलिए शुरूआत करते हैं बुलेटेन की लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर से आपको रूबरू करवा देते हैं दरसल जम्मो कश्मी के शोप्या में इस वक्त उनकाउंटर चल रहा है इस वक्त की बड़ी सीथने दो आपंकवादियों को मार गिराया एस वक्ती बड़ी खबर से आपको रूबरू करवा रहे हैं कश्मीर के शोपियां में जैशे मोहम्मत के दो आतंकवादियों का काम तमाम कर दिया गया है जमु कश्मीर के शोपियां से इस वक्त की बड़ी खबर जहां पर दो आतंकवादी को मार गिरा गया तीन से चार आतंकवादियों के छिपे होने की सूचना के अधार पर सुरक्ष सुरक्षाबलो ने कई आतंकियों को अभी फिराल घे रखा है खबर ये सामने आ रही है कि दो आतंकवादी इस एंकाउंटर में मार गिराए गए हैं जमुकश्मीर के शोपिया में इस वक्त मुटबेड चल रही है सेना और आतंकियों के बीच जिसमें जैश मोहमत के दो आतं की बीच मुडबेड लगातार सुबह से जारी है कुछ आतंकियों के छिपे होने की सूचना के अधार पर शोपिया में सर्च ऑपरेशन चलाए गया और यह सर्च ऑपरेशन अभी भी जारी है दो आतंकवादी मार गिराए गए हैं इस खबर पर जादा जानकारी के लिए हम अधार गिराय जा चुका है तो अभी कितने और आतंक्यों के चिपे होने की आशंका जताई जा सकती है यहां पर रियाशी मकानात में जो है मिल्टेंट्स और फोर्स के भी जरफ शुरू हुई जो इक्काम हुई और ऑपरेशन अगर भी भी जारी है लेकिन दो मिल्टेंट के मारे जाने की जो है तद्दीब हो चुकी है इलाके में तेईस पैरा और फोर्टीन बटैलिंट्स और एसोजी ने इस इलाके को पूरे तरह से गेरे में लिया था जिसके बाद तलाशी कर वाई और जिस जगा पे मिल्टेंट्स चुपे बैठी थे वहां जब फोर्स गया है और काफी पुरतनाव हालाद बने हुए जिस तरीके से यह सामने देखने को मिलता है कि जब सर्च ऑपरेशन चलाया जाता है तो कोछ अस्तान्मिया लोग उसमें बादर डालने की कोशिश करते हैं तो अभी के हालात क्या है ऐसी सिचुएशन आज भी पैदा हुई लेकिन पुलीस ने बहुत हब तक इसको कंट्रोल में किया हुआ है लेकिन तनाव जो है वो पूरे इलाके में बराबर जा रही है और नवजवान वो फोर्स के भी जड़तें भी हुई है अभी ये से जानकारी मिल पा रही है तो घर इन ज, लेकिन भी बराबर जारी है और जबर कहले है लृफ्पर्प्रच के मीलट कर रही तो उसको भी न्यूटलाइज किया जाएं तो यह सुरत थाल अभी भी बराबर बनी हुए बहुत बहुत शुक्री आशिक हम तक पूरी जानकारी पहुचाने के लिए तो इस वक्त की बड़ी खबर से हम आपको रूबरू करवा रहे हैं जहां पर जम्मु कश्मीर के शोपिय में अभी फिराल एंकाउंटर चल रहा है इंटरनेट सिवा को अगले आदेश तक पूरी तरह से बंद कर दिया गया है सर्च ऑपरेशन लगातार जा रही है अब बात करेंगे सीमावर्ती इलाकों की जर्चल सर्जिकल स्ट्राइक टू यानि एयर स्ट्राइक के बाद पाक पाकिस्तान लगातार भारत की चौक्यों को निशाना बना रहा है पाकिस्तान की ओर से जमुकश्मीर में इंतरन रेखा पर नौशेरा राजोरी अकनूर और सीमावर्ती इलाके के पूंच मेंडर कृष्णा घाटी सेक्टर में पाकिस्तान की तरफ से गुलिबारी का सिलसि है भारत और पाकिस्तान के बीच पुल्वामा हमले के बाद जो संबंध है बेहद तनावपूर्ण है आपको याद होगा कि कल भारत ने एरस्ट्राइक के जरिये पाकिस्तान पर कड़ी कारवाई किया सो से दोस्तों से ज्यादा आतंकवादियों को वहां मार गिराया पाकि लगातार जहां सीस्वार का अलंगन कर रहा है वही अभी लगातार गोली बारी का सिलसिला लगातार जारी है सीमवरती इलाकयों की बात करें हम जोशेरा हो राजोरी अखनूर हो पुन्च या फिर मेंडर सेक्टर हो हर जगा पाकस्तान की तरफ से गोलीबारी की जा रही कि भारती सिश्राइक को गोली बारी की जा रही है और भारत किर स्ट्राइक के बाद पाकिस्तान बोक लाया हूआ है तो कल भी पाकिस्तान की तरफ से बयानात आएहें और अगर भारत की बात करें बहारत यह लगातार कह रहा है कि पाकिस्तान अपने पालतू आतंक वादियों पर शिकंजा कसे नहीं तो भारत बड़ी कार्यवाई कर सकता है इसको लेकर अब पाकिस्तान लगातार बॉकलाहट में होड़ सीमा पर लगातार गोली बारी का सिलसिला जारी है सीस्वार का उलंगन पाकिस्तान लगातार कर रहा है अगर सीमावर्ती इलाकों की बात कर ली जाए तो सीमावर्ती इलाके के लोग अभी दहशत के माहोल में हैं हमा हर सीमावर्ती इलाके का हाल आपको बताएंगे कुछ देर में हमारे रिपूर्टर अलग-अलग जगे से हमा आतार गोली बारी कर रहा है तो इस ख़बर पर ज़्यादा जानकारी के लिए रिशी हमार साथ फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं सांबा का हाल बताने के लिए सीमा वरती इलाकों में किस तरह का माहौल अभी बना हुआ है बहुत बहुत शुकरिया रिशी हमार साथ जुड़ने के लिए इस वक्त सीमा वरती इलाकों का हाल क्या है क्योंकि एर स्ट्राइक के बाद पाकिस्तान बुखलाया हुआ है और लगातार गुली बारी की जा रही है अभी वहां के हालात कैसे बने हुए देखी कल जिस तरह से एर स्ट्राइक की गई पाकिस्तान में जो पीयोके में आंते की ठीकाने हैं उन्हें द्वस्त किया गया उसके बाद अगर पूरे लोसी की बात करें जा आई बी की बात करें तो महोल जो है वो थोड़ा सा तनाव पूर ने क्योंकि एलोसी पर कल भी ल करवाने में लगा हुँ था लेकिन अब अगर इंटरनेशन बाडर की बात करें सांबा सेक्टर की बात करें तो परशासन ने भी जो है वो गाई लाइन्स थोड़ी जारी कर दी हैं कि अगर पाकिस्तान की तरफ से इस तरह की कोई हरकत की जाती है तो कही न कहीं लोगों को कि अगर कुछ ऐसे हालात बनते हैं तो आप हालात पर बिलकुल काबू पाईए और कहीं न कहीं उनको ये भी हिदायते दीगी वहां के लोगों कि आप घरों से बाहर मत निकलिए क्योंकि वहां पर अगर पाकिस्तान जिस तरह से बुख्राया हुए तो अगर कोई भी थोड यहां से लोग जब अराम से उन कैम्स में जाके माइगरेट कर सकते हैं ताकि कि किसी करह का कोई जानी माली लुक्सान ना हो बिलकुल रिश्यय अगर बात करें लोगों की तो लोगों से आपकी बादचीत हुई होगी लोग का आखिर क्या कुछ कहना है कि इतने दह्शत में लोग हैं देशित तो जब भी पाकिस्तान सीषवालेशन करता है तो देशित का महुल तो बन ही जाता है लेकिन लोग जो हैं अभी इतने महुल इतने टैंस नहीं है क्योंकि किसी तरह से एडमिनिस्ट्रिशन उन्हें पूरा संभाल कर ऐसे गाइडलाइन जो जारी की हैं उन्हें साफ क पता नहीं कि कब वो सीषवालेशन इंटरनेशन बार्डर वर भी शुरू कर दे लेकिन कल जिसना से अक्रूर में भी किया गया तो हो सकता है कि लोग तोड़े-बोदे दैशित में हैं लेकिन एडमिनिस्ट्रिशन ने पूरी जो तैयारियें की है कि अगर इसी तरह की कोई पंकस में भी राते गुजारी हैं तो अभी क्या हलात और बॉलंगन वह कि या जा रहा है बोलिबारी का सिल्सिला लगाता जा रही है तो अभी के हलात और क्या कुछ बन सकते हैं और देखि है लेकिन अब उसके सासत उन्हें यह कहा कि घरों से बिलकुल बाहर मत निकले चाहे बच्चे हैं यह और बाकी लोग है क्योंकि पाकिस्तान मैंने आपको जैसे पहले भी कहा कि पाकिस्तान इस वक्त पूरी बोकलाट में है और वह चाहेगा कि कि इसी तरह की कोई हरकत को अगर हम बात करें पाकिस्ताना बोकलाय हुआ है गोली बारा है ल्गातार वो कर रहा है सीमवरती लाखों कि अगर बात करें अगर कशमीर कि कर लिजा है तो कश्मीर में हालात कैसे हैं क्योंकि लोग यह सोच रहे हैं किसी भी बात को ले कर कि क्या आगे जंग हो सकती है या फिर बातचीत का सिलसिला जारी रहेगा तो कश्मीर में अभी महाल कैसा है तो तकनीकी खराबी के कार्ण कुछ सी आधिकत की वज़े से अभी रौफ से हमारा संपर्क नहीं हो पा रहा है हम दुबारा रौफ से भी जुणने की कोशिश करेंगे जम्शीद मलिक से भी हम थोड़ी देर में जुणने की कोशिश करेंगे हमार साथ रिशी बने हुए हैं का मोहल है और लोगों को सबस्क्रवा को यही कहते हैं के sinking रहा हो दो गर ने वेकि देर स्थाब्क जैसे गए ऐसा उटें लगा नचिया पक्राइय में इसी तरहे की आफेori में अगर जो उनके वहां पर खेत हैं उनके ना जाएं कियोंकि मुवमेंट जो है वह वहां पार उस पार से साफ दिखती है अगर बात राजोरी पूंच की करें तो जमशीद अभी वहां हालात कैसे क्योंकि पाकिस्तान की तरफ सी गोली बारी का सिलसिला लगाता जा रही है राजोरी और पुंच पूंच के हालात सहुत की मिने साफ प्रकी यह वहां आरे मिनन चाहा है केड़ी बात ने ग्रत जालता है कि युदे बताया जा रहा है कि पाक्समान के जहादों ने एक पर फिर शीमा लंगन किया है और इस तरफ जाकुल हुए जिसके बाद हो अभी तक हमारे जहाद को पूरी तरा इस वक्राइब कर रहे हैं कि कुछ लोगों को पैराशूर्ट से उतरते देखा हुए यह लाइना क से अंदर जाकल होने की कोशिच किया है कि निशारा और निशारा के लाके से और इन इलाकों से अंदर उने की जाकल हुए हैं और इसके बाद यह वापस लोड़ चुके मगर अभी तक हालात बहुत जादा किशीदा बने और इसो कि राज़ोरी पूंचके आफमान पे जाद दो कि आवाजें सुनाई दे रही हैं क्योंकि सुबह से रात बर से ऐसा लग रहा था आप बहुत ज्यादा किशीदा थे क्युक्वर रात बर से लोगों का क्या कुछ कहना है लोगों से आपकी बात चीत हुई होगी लोगों में आज कल से जब से ये फ़जाई हमला हुआ उसके बाद ही लोगों में डर्वाखोव देखनों को मिर रहा था क्योंकि लाइन आफ कंट्रोल के डिस्टिक एरज़ोरी और पूंच दोनों क्योंकि लोगों में पहले ही काफ़ए कि से लोग डर्वाखोव देखनों को मिर रहा है बहुत बहुत शुक्रिया जम्शीद हम तक पूरी जानकारी पहुचाने के लिए तो इस वक्त विनोध हमार साथ जुड़ चुके विनोध कुमार हमारे सीनियर साती हैं विनोध जिस तरीके से हाला तभी सीमावर्ती इलाकों के बने हुए हैं अब बात करें राजोरी की पु पाकिस्तान के अंदर घुसकर अब गोलीबारी का सिंचिला पाकिस्तान की तरफ से जारी हो ऑपकिस्तान इस वक्तर वुक्त लाया हुआ है पहुन हो कि आपके आवाज कर रही है पहुम्हें हाट ही लाधार पाकिस्तान बोखलाया हुआ है क्योंकि भारत की तरफ से की गई पाकिस्तान के अंदर घुसकर अब सीमा वर्थी लाकों की बात करें तो सीमा वर्थी को के हालात तनावपूर्ण बने हुए है तब कि उसके बाद से पाकिस्तान की लगातार बढ़ती जा रही है उसके कारण यह भी है कि इस तरीके से अंतराश्च समुदाई ने पूरी तरह से इसको आइसोलेट कर गया वह बोकलाट में आने के बाद पूरी जो आई भी भी है लो सी दोनों जगाँवं पर लगातार फाइरिंग कर रहा है और हमें जो नोशेरा से से सुतना मिली है वहां पर हैवी शेलिंग की गया है और टैंक के गोले दागे यह चिंता का विशें बोकलाट में पाकिस्तान कुछ भी करना चाहता है लेकिन हमारी सैनाओं दौरा भी यह गश्कर मा कुल जवाब लिए जा रहा है अगर बात करें अऩरफ रखा गया है पंजाब हो राजिस्थान हो जम्मू कश्मीर हो कि अगर गशागऌår नहीं है तीनों जो सेना प्रमुख हैं उनके साथ है तो अभी अमीटिंग में क्या कुछ निकल कर सामने आ सकता है कि भारत बड़ी कारवाई कुछ और भी कर सकता है पाकिस्तान इस तरह की हरकतों पर आएगा पाकिस्तान को पहले यह मान लेना चाहिए कि जिस तरी के से अमरीका ने स्टेंड दिया और खाया कि आप अपने यहां जमीन पर जो मिलिटन्स है पहले उनके किलाव कारवाई कीजिए तो उस पर अमर करना चाहिए ना कि भारत की सि होई है पाकिस्तान अपने देश को पताना चाहता है कि हम कुछ कर रहे हैं लेकिन उप पॉछ्ट्र के जवानों ने पाकिस्तान को ऐसा कुछने करने दिया है अगर लोगों की बात करें विनौत तो कल की एरस्ट्राइक के बाद अगर जम्मु के लोगों में बहुत कुछी देखने कुई लिनी थी हमने तस्वीरे भी दर्शोकों को दिखाई कि लोग कितने कुछी में थे लेकिन अब अगर बात कर ली जाए ऐसे हालात बन रहे हैं कि बहुत बड़ी कारवाई भारत की तरफ से की जा सकती है जैसे हालात क्या बन सकते हैं आने वाले दिनों में जैसे हालात आलमुस्त बने हुए हैं इंडिया पुरी तरह से है यहां से टेंक्स जो है कल भी ट्रें के मातिम से पहुंचाएंगे हैं पूरी तरह से बॉर्डर को सीज़ किया जा है बॉर्डर के आस पास ते लोगों को रहने वालों को पहले से चिताया गया है इवन की जो मेडिकल से चुड़ हुए लोग है है कि उनकी चुटिया चैंसल कर दी गही है जितने हैं इसको हम हाइप देखे लोगों में पैनी क्रियेट करें ऐसी बात नहीं है लेकिन भारत सरकार या भारत की सेना भारत के सक्षावल पूरे इस तरह से तयार है उचाहते हैं पाकिस्तान किसी तरह करता है उसको दोबारा से मुझतोर जबाद दिया ज जानकारी पहुंचा आने के लिए तो हमारे सीनियर साथी जिस तरीके से बता रहे थे कि अभी सीमवर्ती इलाके में हालात तनावपुर्ण है और लगातार पाकिस्तान की तरफ से सीजवार उलंगन किया रहा है गोली बारी की जा रही है लेकिन भारतिय सेना हर तरह से तया लोसी पर गोली बारी कर रहा है जिसका भारतिय सेना लगातार करारा जवाब दे रही है पांच चौकियों को पाकिस्तान की चौकियों को भारत ने निशाना बनाया और पाकिस्तानी बंक्रों को पांच चौकियों को नस्ट किया गया है सब ही खबरों में साबनी आ रहा है पाकिस्तान गोली बारी कर रहा है लेकिन भारतिय सेना जवाब लगातार दे रही है और भात कर लेते हैं सुषुमा सुषुराज की क्योंकि आशुषु सुषुमा सुराज विलीश मंतरी है वो चीन के दौरे पार है और वहां पर भी अपकिस्तान के खिराफ बोलाओं ने कहा कि पाकिस्तान अपने आतंक दंकवादियों को नकेल नहीं कस रहा है और भारत की ओर से प्योक्वें जैशे मुहम्मत की आतंकी ठिकानों पर एरिस्टाइक करने के बाद सुष्मा सुराज ने ये भी कहा कि लगातार पाकिस्तान ऐसी हरकते कर रहा है जिससे भारत को नुकसान हो पाकिस्तान लगातार आत सुष्मा सुराज ने चीन में कहा है जिसके बाद भारत सरकार ने उसके खिलाफ कारवाई करने का फैसला किया है ऐसा सुष्मा सुराज ने कहा इस तरह से लक्ष्णिधारित किया गया और आम लोगों को नुकसान ना पहुंचे एरस ट्राइक के बारे में भी शुष्मा के साथ बैठक में शुष्मा सुराज ने यह बाते कहीं और क्या कुछ कहा है शुष्मा सुराज ने वह आपको लिखा देते हैं यह कि में अद्चरा कोष्मा के विखा टो Ayet the largest and the target was selected in order to avoid civilian casualties Alabsis शुष्मा सी Expectraby इस this was not a military operation no mobility cellations were targeted the limited objective of the preemptive site was to add to decisively either the terrorist infrastructurezes he Mahonand in order to preempt another terror attack in India India does not wish to see for the alhasone ol the situation we have continue to up to the responsibility and restore excuse me in our discussion today i look forward to having productive exchanges with you on other important issues such as climate change reformed multi-election RIC cooperation under the open book of international organizations and international hotspot issues I believe the weekend meeting of RIC will positively contribute to the on-going global discussion on a host of issues thank you है और फिर हमापको बताते चलें कि पाकिस्तान अंभी भी लगातार गोली-बारी कर रहा है इस वक्षाचंग आ रही है कि पाकिस्तान की च्छ seront को यौनी बंकल सको भारतिय सेना ने खत्म किया है नुकसान पहँचाया गिया है लगातार पाकिस्तानी गोली-बारी कर यही बुलिस्तादियो